एसेज राजा मौली की फिल्म टिपल आर को आलिया भट ने क्यों छोड़ा? किस वज़ा से तूट गया आलिया भट और रणबीर कपूर का रिस्ता आलिया भट की और कौन-कौन फिल्म आने वाली है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिया भट के फिल्मी गलियारे में डारेक्टर एसेज राजा मौली के फिल्म टिपल आर काफी दिनों से चर्चा में इस फिल्म के जरिये बॉलिवूड अक्ट्रेस आलिया भट साउथ फिल्मों में डिबुक करने वाली थी। संक्रमन को देखते हुए फिल्म की शूटिंग पोश्पॉन कर दी गई। अब सुत्रों का कहना है कि राजा मौली लगातार आलिया भट के मैनेजर के संपर्क में हैं और वे मैं मैं में उनकी डेट्स लेने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं आलिया, सनक्टू, ब्रंभास्ट और संजरीला बनसाले की गंगु बाई, काठिया वाडी जैसे कई प्रोजेक्ट्स एक साथ कर रहे हैं। अक्टर्स को लगा कि वे डेट्स का एड़ेस्मेंट नहीं कर पाएंगे। इसलिए उन्होंने राजा मौली की फिल्म से हटने का फैसला कर लिया। हाना कि कुछ दि शूटिंग आलिया के साथ होनी है। आलिया जैसे इस फिल्म के साथ जुड़ जाएंगी वैसे ही राजा मौली इसकी शूटिंग शूटिंग कर देंगे। टेपल आर एक पीरियड ड्रामा है जिसमें भारत के स्वतनता सैनिकों, अलोरी सीताराम राजू और कोमाराम भीम क की कहानी दिखाई गई है। फिल्म में जूनियर एंटियार और राम चरन मुख भूमकाओं में नजर आएंगे। और इसी फिल्म में बॉलिवुड के एक्टर अजेज दियोगन भी कैमियों रोल करते हुए दिखाई देंगे। माना जा रहा है कि इस फिल्म के निर्मान मे 400 से 400 क्रौन रुपए खर्च होंगे। आलिया भट और रनवीर कपूर बॉलिवुड के सबसे चर्चित कपल में से एक है। दोनों की शादी का फाइंस बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच कुछ परेसान करने वाली खबरे सामने आ रहे हैं। खबरों की म और कुछ लोगों का मानना है कि रनवीर और आलिया अब भी साथ हैं। अभी हाल ही में आलिया भट 27 साल के हुई हैं और उन्होंने अपना जनम दिन मनाया है। एक्ट्रिस ने अपना जनम दिन बहन शाहिन भट और अपनी गल गैंग के साथ मनाया है। लेकिन उसके बाद एक फोटो सोसल मीडिया पर काफी वारल हुई जिसमें रनवीर कपूर उन्हें किस करते हुए नजर आ रहे थे। उस फोटो में रनवीर और आलिया के लावां अरजुन कपूर और मलाइका अरोडा भी थे। फोटो को नतासा पूना वाला ने अपने इंस्टा स्टोरी पर सेर किया था। लेकिन अब खबरे यह हैं कि रनवीर तो आलिया के बड़े पार्टी में शामिल ही नहीं हुए। ऐसे में ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि वो फोटो आलिया के बड़े पार्टी के दौरान की थी या फिर किसी और दिन की। दोस्तों आज के लिए बस इतन हैं। अगर आपको कोई भी प्रस्न पूछना है तो आप हमसे सिधे पूछ सकते हैं। आपके प्रस्नों का जबाब आपको नेक्स वीडियो में दिया जाएगा या वहीं पर कमेंट के नीचे आपको बता दिया जाएगा। आप बताए क्या रनवीर कपूर के साथ आलिया भट की साधी होनी चाहिए या फिर नहीं।